asia cup 2023 शुरू होने में अब ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, क्योंकि asia cup जो है 30 अगस्त से ही खेला जाएगा और इसका फाइनल 17 सितंबर को खेला जाएगा। इस बार asia cup के सारे मैचेज पाकिस्तान और श्रीलंका में ही खेले जाएंगे, क्योंकि इस बार होस्ट कंट्री पाकिस्तान है तथा इस बार asia cup T twenty format में नहीं बल्कि ओडीआई फॉर्मेट में खेला जाएगा। तो सभी टीमों का स्क्वाड अनाउंस हो चुका है, जिसमें छः टीम पार्टिसिपेट किए हैं और सभी छः टीमों को दो ग्रुप में बांटा गया है, जिसमें ग्रुप ए में इंडिया, पाकिस्तान और नेपाल है, तो वहीं ग्रुप बी में श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान है। तो इस वीडियो में हम बात करते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान का पहला मैच कब खेला जाएगा और इन दोनों टीमों के स्ट्रॉन्गेस्ट playing 11 क्या रहने वाली है। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो मैच खेला जाएगा वह दो सितंबर को भारतीय समय अनुसार एक बजे से खेला जाएगा। अगर दोनों टीमों के playing 11 का comparison किया जाए तो नंबर वन पर team india की तरफ से रोहित शर्मा, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से फखर जमान आने वाले हैं। इन दोनों प्लेयर्स में रोहित शर्मा आगे नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर भारतीय टीम के तरफ से शुभमन गिल, तो वहीं पर पाकिस्तान की तरफ से इमामुल हक आने वाले हैं। इन दोनों प्लेयर्स का अगर comparison किया जाए तो यहाँ पर दोनों प्लेयर सेम नज़र आ रहे हैं। वहीं तीसरे नंबर पर virat kohli team india की तरफ से, तो वहीं बाबर आजम पाकिस्तान की तरफ से। यहाँ पर बाबर आजम से बहुत ही आगे virat kohli नज़र आ रहे हैं। वहीं चौथे नंबर पर देखा जाए तो इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद हारिस आने वाले हैं। और इन दोनों प्लेयर्स का अगर comparison किया जाए तो यहाँ पर दोनों प्लेयर बराबर नज़र आ रहे हैं। वहीं पाँचवें नंबर पर team india की तरफ से ईशान किशन, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान आने वाले हैं। यहाँ पर ईशान किशन अभी युवा प्लेयर है और मोहम्मद रिजवान भी युवा ही है, लेकिन वो थोड़ा एक्सपीरियंस है, इसलिए मोहम्मद रिजवान यहाँ पर आगे नज़र आ रहे हैं। वहीं छठे नंबर पर देखा जाए तो इंडिया की तरफ से हार्दिक पांड्या और पाकिस्तान की तरफ से इफ्तिखार अहमद आने वाले हैं। यहाँ पर हार्दिक पांड्या इफ्तिखार अहमद से बहुत ही आगे नज़र आ रहे हैं। वहीं सातवें नंबर पर देखा जाए तो यहाँ पर team india की तरफ से रविंद्र जडेजा और पाकिस्तान की तरफ से शादाब खान आने वाले हैं। और इन दोनों प्लेयर्स का अगर comparison किया जाए तो यहाँ पर दोनों प्लेयर बराबर नज़र आ रहे हैं। वहीं पर आठवें नंबर पर देखा जाए तो team india की तरफ से कुलदीप यादव, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद वासिम आने वाले हैं। और इन दोनों प्लेयर्स का अगर comparison किया जाए तो यहाँ पर कुलदीप यादव बॉलिंग के मामले में आगे नजर आ रहे हैं। वहीं नौवें नंबर पर देखा जाए तो team india की तरफ से मोहम्मद शमी, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से हारिस रऊफ आने वाले हैं। अगर इन दोनों प्लेयर्स का comparison किया जाए तो यहाँ पर दोनों प्लेयर्स बराबर नजर आ रहे हैं। तथा दसवें नंबर पर team india की तरफ से जसप्रीत बुमराह, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से शाहीन शाह अफरीदी आने वाले हैं। तो दसवें नंबर पर अगर देखा जाए तो जसप्रीत बुमराह शाहीन शाह अफरीदी से आगे है। तथा ग्यारहवें नंबर पर अगर देखा जाए तो team india की तरफ से मोहम्मद सिराज, तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से नसीम शाह आने वाले हैं। अगर इन दोनों प्लेयर्स को comparison करें तो यहाँ पर दोनों प्लेयर्स बराबर नज़र आ रहे हैं। तो ऐसे में team india pakistan से आगे नज़र आ रही है। वैसे आपके अनुसार कौन सी टीम जीतेगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।